अभी अभी बिहार में जातिकर जंदर्ना हुई फिलकर उसके आगड़े जारी हुए अगर आप पढ़े दिखे लोगों ध्यान रखते हो वो जातिकर आगड़े कहते हैं कि 12% आबादी 90% से जादा आबादी बिहार में दरिश्वरे आदिवासी और अनफ सुंचर समाज की है अगर आप राइस्थान का उकराओ के सर्वे मैं सर्थ लोग के कह सकता हूं कि 85-90% आबादी आदिवासी दली पिछवे और अनफ सिंचर समाज की राइस्थान में होगी भारत में जब लोगतंत्र आया वोट का दिकार मिला उस लोगतंत्र का अस्रिव देश से क्याता इसम आप दोर करो लोगतंत्र यानि के बहुमत का साशन बहुमत का मतलब जिनका वोट होगा जिनकी संख्या जादा होगी उनका राज होगा वोट हमारी जादा थी लेकिन हमारा राज नहीं आया सदियों सदियों हम लोग अजादी से पहले इंदियार करते रहे कि कोई हमारे ज करेगा कभी मन नहीं हुआ हमें अवसर मिले की हम पर नियाए होगा तो को सजा मिलेगी कि नियाए पालिका में चाहे गिले की ओ या प्रदेश की हो हाइए कोटव सुप्रिम कोटव उनमें भी आज हमारे लोग की संचार नहीं है वहां भी हमारे घुशने के बैजर लगाए गए है मैंने कल ही और मैं लगतार कह रहा था कि आजास हमाज पार्टी का उतेसर है संपूर्ण समाजी नियावई यानि कि अंतिम वेक्टी को भी जो हासे पे है उसको भी रोटी कपड़ा मकान स्वाइबान समाजी का जीवन और उसको भी आउसर मिले अगर उसके जमीन नहीं इसको जमीन मिले उसके रोजगार नहीं इसको रोजगार मिले उसको उद्रोग मिले और अगर उसके पास घरीवी है तो उसकी जेब भरी जाए उसको ताकत वर मनाया जाए वो सुहमान समान सजिए अन्या प्षिचार बंद हो जुड़ीतरी हो यह सरकार का कोई भी तंत्र हो समिधान के दुआरे जो वेवस्ता बनी उसका कोई भी तंत्री के इसाब से इस्सेदारी होनी चाहिए लेकिन घजब देखिए कि लगतार चाजी का ताकड़ों को छिपाया गया मैंने आपसे कहा कि 90% आबाजी राइस्तान में आपकी है तो आप मुझे बताओ कि राइस्तान में राज किस्का होना चाहिए राजिस्तान एक कानून नहीं मना पाएगा एक वेक्टि को सजा ने जिना पाएगा लेकिन अगर आपने अपने आप अपने आपको ताकड़ कर बिनाने का फैस्टा ले लिया अगर आपने तै कर लिया कि अब हम घुलाबियों की भेडियों में नहीं रहेंगे अगर आपने तै कर लिया कि हम हर जुल को खतम करेंगे जट से एक तरीका ये है कि अन्याय होने के बाद आप सरकों पर आओ न्याय मांगने, F.I.R. लिखाने, गिरफ्तारी कराने और एक तरीका ये है कि अपनी ताकत बनाओ कि कोई ऐसी सामत वाजी सोच ही जो है वो किसी के दिमाग में नाया कि किसी कमजोर की बेटी की तरफ खाम उतागे